Friends, welcome to my YouTube channel Study Wala. Digital marketing का यूनिट टू आज के इस वीडियो में हम लोग कवर करेंगे, जिसमें search engine optimization and how search engine works and SEO means search engine optimization copywriting क्या होता है। तो इस वीडियो में आज इस तीन टॉपिक को हम लोग बेसिकली कवर करेंगे, जो कि एग्ज़ाम में आपके बहुत ज़्यादा आते हैं। तो चैनल पे अगर आप पहली बार विज़िट कर रहे हैं तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब करें और पूरी वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Search engine optimization. Search engine optimization is all about optimizing a website for search engines. Search engine search engine optimization जो है ऑल अबाउट ऑप्टिमाइजिंग, ऑप्टिमाइज करना uh, एक वेबसाइट को सर्च इंजन्स के लिए, किसी भी सर्च सर्च इंजन्स के लिए। Search engine optimization is a technique for search engine एक क्या है बेसिकली टेक्निक है। अगर कोई भी सॉफ्टवेयर में कोई भी सर्च इंजन में जब आप सर्च करते हैं तो वो एक टेक्निक होता है जो कि आपको डिज़ाइनिंग करता है एंड डेवलपिंग करता है एक वेबसाइट को to rank well in search engine result. Search engine एक क्या है टेक्निक है जो कि वो डिज़ाइनिंग करता है, वो डेवलपिंग करता है वेबसाइट को अच्छे से अच्छे रन करने के लिए, सर्च इंजन रिजल्ट लाने के लिए, जब भी आप कोई चीज़ को सर्च करते हैं। Improving the volume and quality of traffic to a website from search engines. ये इम्प्रूविंग करता वॉल्यूम और क्वालिटी को आ, किसी भी वेबसाइट के ट्रैफिक को जो जिसके जिससे आप सर्च करते हैं सर्च इंजन से। Marketing by understanding how search algorithms work. और ये मार्केटिंग के द्वारा ये समझते हैं मार्केटिंग्स को कि कैसे इनके एल्गोरिथम्स जो है काम करते हैं सर्च इंजन्स के। And what human visitors might search. और इसमें एक ह्यूमन बींग्स को क्या सर्च करते हैं, क्या उसे सर्च करना चाहिए, कैसे करना चाहिए। If you plan to do some basic SEO, अगर आप कुछ बेसिक प्लान कर रहे हैं SEO के बेसिक को, it is essential that you understand how search engine works. तो ये आपको लिए समझना एक एसेंशियल पॉइंट्स होगा कि एक सर्च इंजन कैसे काम करता है। तो आगे चलिए हम लोग सर्च इंजन के बारे में पढ़ते हैं, कैसे सर्च इंजन काम करता है।
How search engine works, ये बहुत बार एग्ज़ाम में आया है। जैसे मैंने जिस जिस पॉइंट्स को लिखा है वो आप हूबहू वैसे ही लिख देना, बहुत अच्छा नंबर आपको आ जाएगा। पहला है crawling, process of fetching all the web pages link to a website. जो भी प्रोसेस है फेचिंग करने का, आ, सभी वेब पेजेस को जो लिंक्ड रहता है हर वेबसाइट के साथ। This task is performed by a software. ये टास्क जो है बेसिकली एक सॉफ्टवेयर परफॉर्म करता है, कॉल्ड आ क्रॉलर और आ स्पाइडर, जिसे क्रॉलर या तो स्पीडर कहा जाता है। नंबर टू है indexing, process of creating index for all the fetched web pages and keeping them into a giant database. ये प्रोसेस करता है क्रिएटिंग करने के लिए इंडेक्स को सभी फेज्ड वेबसाइट वेब पेजेस और, और ये जियंट डेटा पे रखता है। The process of indexing is identifying the words and expressions, और ये जो आइडेंटिफाइंग का काम होता है वो प्रोसेस करना और उसे आइडेंटिफाइंग करना वर्ड्स को और एक्सप्रेशंस को, जो एक सर्चर ये यूज़र्स क्या करते हैं उसमें Search करते हैं सर्च इंजन में। That based assigning the page to particular keywords, और वो असाइन करता है जो एक पर्टिकुलर पेज होते हैं जे जैसे वो Search करते हैं यूज़र्स उसके हिसाब से। Processing, when a search request comes, जब एक यूज़र Search करते हैं Search रिक्वेस्ट आता है, the search engine proceed process it, तब सर्च इंजन उसे प्रोसेस करता है। It compares the search string in the search request, search engine इसे स्ट्रिंग करते हैं, कंपेयर करते हैं Search रिक्वेस्ट में with the indexed pages in the database. जो भी उनके इंडेक्स्ड में, जो भी डेटाबेस में इंडेक्स है, इंडेक्स पेज पड़े हैं, उनके साथ वो कंपेयर्स करते हैं। Calculating relevancy, it is likely that more than one page content contents the search engines. ये है कि जो भी सर्च इंजन्स में जो कंटेंट्स पड़े हैं वो सिर्फ एक ही पेजेस के नहीं पड़े हैं, वो बहुत सारे अलग-अलग पेज पड़े हैं। जब भी आप Search करेंगे तो एक पेज ही सिर्फ आपके सामने नहीं आएगा, आप जो भी Search करेंगे उससे रिलेटेड सारे पेजेस आपके सामने दिख जाते हैं सॉफ्टवेयर में।
So the, uh, search engines starts calculating the relevancy of each of the pages in its index to the search strings. तो सर्च इंजन्स क्या करते हैं, बहुत सारे, अ, पेजेस को कैलकुलेटिंग करना शुरू कर देते हैं आपके इंडेक्स के हिसाब से, जो आप सर्च करते हैं सर्च इंजन्स में उनके हिसाब से अलग-अलग पेजेस आपके सामने खोलकर रख देता है। देन लास्ट पॉइंट आता है रिट्रीविंग रिजल्ट। तब आप अपने हिसाब से देखना शुरू कर देते हैं। The last step is search engine activities is retrieving the best match results. तब उसका लास्ट जो, अ, स्टेज होता है वो होता है कि इस इंजन का एक्टिविटीज़ करना और आपको एक रिट्रीविंग दिखाना, जो लास्ट, अ, आपके जो भी इंडेक्स होते हैं उनके हिसाब से मैच रिजल्ट जो भी आएगा वो आपके सामने उसे शो करना। It is nothing more than simply displaying them in the browsers. ये कुछ नहीं है, ये सिंपली आपके ब्राउज़र्स के ब्राउज़र्स में डिस्प्ले में आपके शो करता है। तो आई होप कि आपको समझ में आया होगा कि सर्च इंजन कैसे काम करता है। अगर नहीं आया है तो आप दोबारा से देख सकते हैं वीडियो को, और सिर्फ इनके पॉइंट्स आपको अपने दिमाग में बिठा लेने हैं, उसी पॉइंट्स को आप एग्ज़ाम में लिख देंगे और ख़ुद से भी कुछ भी डिस्क्राइब कर दीजिए, आ जाते हैं नंबर। और जो हमारे सबसे इम्पोर्टेंट है कि what is SEO copyright, जो कि बहुत बार आया है एग्ज़ाम में, बहुत बार। SEO copywriting is the technique of writing viewable text on a web page in such a way that it reads well for a well for the surfer. SEO copywriting एक टेक्निक है, राइटिंग को व्यू करने का, व्यूएबल टेक्स्ट को, टेक्स्ट को व्यूएबल करने का, देखने का ऑन अ वेब पेज में इन सच अ वे, एक उस वे में that it, it reads well for a surfer, ताकि ये उस वे में ताकि उसे एक सही से पढ़ा जा सके, रीड किया जा सके। And also targets specific search terms, और ये एक टारगेट भी करता है एक स्पेसिफिक सर्च टर्म्स को। Its purpose is to rank highly in the search engine for the targeted search terms. और इसके जो मेन पर्पस होते हैं वो हाईली रैंक करने का एक सर्च इंजन्स में, ताकि वो अपने जो, अ, सर्च, सर्च टर्म्स हैं उनको टारगेट कर सके।
The idea behind SEO copywriting is that, और इसका जो Copywriting के पीछे जो मेन उसके जो टारगेट है, आइडिया जो है, that search engines want genuine content pages and not additional pages. इसका जो मेन पर्पस है SEO copywriting का, उसका एक मेन पर्पस ये है कि उसमें जो भी कंटेंट आए, जो भी यूज़र Search करे उसको एक जेन्युइन कंटेंट मिले, कंटेंट पेज मिले, ना कि उसमें कोई एडिशनल पेजेस मिले उसको। ऑफन कॉल्ड डोरवे पेजेस, जिसे डोरवे पेजेस कहा जाता है, that are created for the sole purpose of achieving high rankings. और इसका जो मेन मकसद होता है, मेन पर्पस वो होता है कि उसे हाई रैंकिंग्स अचीव करना, SEO copywriting का ये मेन मकसद होता है, ताकि जब भी कोई भी यूज़र्स उसे Search करे तो उसके ही पेज जो है सबसे नंबर वन पे आए, नंबर वन रैंकिंग पे आए। आई होप कि आपको वीडियो समझ में आया होगा। अगर नहीं आया तो आप कमेंट्स में बता सकते हैं, फिर से मैं उसे समझा दूंगा। Thank you so much, keep watching, keep support.